पिछले एपिजोड में हम बात कर रहे थे ग्रीन टी के फायदों के मारे में चलिए उसी बात को आगे बहाते हैं ग्रीन टी का जो एक सबसे बड़ा फायदा मुझे समझ में आता है वो यह है कि यह आपके शरीर में कैंसर डेवलप होने के चांसेस को रिड्यूस करता है कैंसर क्या होता है? कैंसर होता है अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल्स जिसके कारण विश्व में सबसे ज्यादा मौत होती है ग्रीन टी में बहुत ही पावरफुल एंटी ओक्सिडेंट्स होते हैं जो की कैंसर सेल्स डेवलप होने के चांसेस को रिड्यूस करते है एक स्टडी में यह बाया गया है कि महिलाओं में जो ब्रेस्ट कैंसर में पैदा होने वाला में कैंसर है अगर green tea का जो महिला regular इस्तेमाल करती है उसको breast cancer होने के chances 22% कम हो जाते हैं इसी तरह पुरसों में एक study की गई जिसमें ये दिखा गया कि जो पुरुष green tea का इस्तेमाल करते हैं उनको prostate cancer होने के chances में 48% की कमी आई है इसी तरह से चाहिना में एक शोध किया गया लगबख 70,000 महिलाओं पर ये शोध किया गया और ये पाया गया कि green tea का इस्तेमाल करने वाली महिलाओं में लगबख 57% colorectal cancer या colon cancer develop होने की संभावनाएं कम होगी green tea का इस्तेमाल बुजर्गों के लिए भी बहुत हायवे बंद है ये green tea जो होती है वो आपके brain function को तो improve करती है केवल short time के लिए ही improve नहीं करती है बलकि long term के लिए age के साथ होने वाली disease से भी आपके brain को protect करती है बुजर्ग वस्था में mainly दो बीमारियां आती है अगर आप green tea का regular इस्तेमाल करते रहते हैं तो ये बीमारिये आपके शरीर में आपके brain में develop होने के chances काफी reduce हो जाते हैं green tea के इस्तेमाल का एक और फायदा आपको बता देता हूँ ये आपके शरीर में type 2 diabetes के develop होने के chances को reduce करती है क्योंकि ये आपके insulin sensitivity को improve करती है और blood sugar को reduce करती है जापान में एक study की गई जिसमें ये पाया गया कि जिन लोगों ने ज्यादा तर green tea का इस्तेमाल किया था उनमें 42% type 2 diabetes होने के chances reduce पाये गए इसी तरह से 7 studies की गई और सारी studies का total ये निकला है कि अगर आप green tea का इस्तेमाल करते हैं तो लगबग 18% आपको type 2 diabetes डेवलप होने के chances reduce हो जाते हैं तो अगर diabetes से बचना है regular green tea का इस्तेमाल करते रहें इसके साथ ही green tea का इस्तेमाल करके आप अपना वजन ही कम कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं यह मैं आपको बताऊंगा हमारे अगले episode में फिलाल के लिए हमारी कामना यही है कि आप स्वस्त रहें हमसे मिलते रहें हमसे मिलने के लिए क्या करना है इस चैनल को सबस्क्राइब करना है अपने दूस्तों अपने रफ़ष्टारों को बोलें इस चैनल को सबस्क्राइब करें घर बैटा स्वास अलापता है और हमारे मकसद में हमारा साथ दे